हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कुछ ऐसे यूजफुल टिप्स जिससे आपके बहुत सारे काम होने वाले हैं आसान और बहुत सारे पैसे की होने वाली है बचत। तो क्या है वो यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स, उसके लिए वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, इस तरह का जो हुड्डी होता है ना, जो हम लोग पहनते हैं, बच्चे लोगों का भी होता है, तो क्या होता है इसमें इस तरह का डोरी रहता है, टोपी जो दिया रहता है उसमें। तो क्या होता है, हम लोग तो पहनते हैं तो एडजस्ट करके पहन लेते हैं, लेकिन बच्चे जो होते हैं ना, इसको इधर उधर कर देते हैं। तो क्या होता है, इसका जो डोरी होता है एक साइड चला जाता है, अंदर चला जाता है। कभी कभी होता ही है कि बच्चे लोग ऐसे खींच देते हैं कि पूरा डोरी निकल जाता है। तो उसको ना सिक्योर करने का एक तरीका बताती हूँ जिससे ये बिल्कुल निकलेगा नहीं, कितने भी बच्चे खींचे तब भी नहीं निकलेगा। देखिए, ये मेरा हुड्डी है, मैं अपने हुड्डी पे करके दिखा रही हूँ। इसके जगह पे आप लोग अपने बच्चों का हुड्डी में कर सकते हैं। और देखिए कैसे करना है, पहले सबसे पहले इसको बराबर कर लेना है, डोरी को, दोनों डोरी को बराबर कर लीजिए इस तरह से। उसके बाद इसको बीच में करना है। बीच में करने के लिए इसको सबसे पहले इस तरह से हम पकड़ेंगे, इस तरह से पकड़ लेंगे, ठीक है। और पकड़ने के बाद इसको पीछे करेंगे और इधर से लेके आएंगे और इसमें बीच में डालेंगे, इसको इस तरह से डालेंगे और फिर इसको इस तरह से राउंड करेंगे। राउंड करने के बाद इसको फिर से इसमें बीच में डाल देंगे। जिस तरह से मैं कर रही हूँ ना, उसी तरह से करिएगा, फिर अच्छे से सिक्योर हो जाएगा। तो देखिए ये सिक्योर हो गया। और जब ये हम लोग बच्चे भी टानेंगे ना इसको इस तरह से, तो यहाँ जाके ये फंस जाएगा, निकलेगा नहीं। कितना भी टान ले, कुछ भी कर ले, नहीं निकलेगा ये। तो इसी तरह से मैं दूसरे वाले में भी कर लेती हूँ। सबसे पहले इस तरह से इसको पकड़ेंगे, इधर से फोल्ड करेंगे और यहाँ बीच से निकालेंगे इसको, ठीक है। और फिर इसको मोड़ेंगे इस तरह से और फिर इसमें डाल देंगे और इसको देखिए इसमें फंस गया है थोड़ा, देखिए हो गया ये। तो इसको सिक्योर कर दिए। तो देखिए इस तरह से हो गया दोनों में। तो ये देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऐसे गांठ बांधते हैं तो अच्छा नहीं लगता है, और इस तरह से हो गया तो ये अच्छा भी लग रहा है और सिक्योर भी हो गया, आपके बच्चे नहीं निकालेंगे इसको। तो है ना ये गजब का टिप्स। देखिए इस तरह का जो लोअर होता है ना, उसमें इस तरह का डोरी होता है। तो बड़े लोग तो होते हैं तो एडजस्ट करके पहन लेते हैं, लेकिन बच्चे का होता है ये है कि बच्चे लोग इसको निकाल लेते हैं और जब पुराना हो जाता है लोअर तो लूज़ हो जाता है, तो हम लोग इसको एडजस्ट नहीं कर पाते बच्चे का, तो वो फेंकने के काम आ जाता है। तो उसको सेव करने के लिए ना एक ऐसा तरीका बताती हूँ जिससे ये सिक्योर रहेगा और निकलेगा भी नहीं, बच्चे कितना भी शैतानी करे तब भी ये नहीं निकलेगा। मान लीजिए ये आपके बच्चे का लोअर है, तो इसको सिक्योर करना है तो सबसे पहले यहाँ पे एक नॉट लगाएंगे, तो सब एकदम जड़ में इसके लगाएंगे, तो इस तरह से करेंगे और इसको एक नॉट लगा दिए, देखिए एकदम यहाँ पे। और दूसरे में भी इस इसी तरह से एक नॉट लगा दिए यहाँ पे भी, देखिए एकदम जड़ में लगाना है। और इसको क्या करना है, ये वाले किनारे को इसमें लेके जाना है और यहाँ से इसको टाइट कर देना है। सिंपली इसको टाइट कर दिए। फिर ये वाला लेके आना है दूसरे वाले नारे को और इसमें ले आके यहाँ पे इसको टाइट कर देना है। अब देखिए नारे को टाइट करना है तो इस तरह से खींच दीजिए, एकदम नारा टाइट हो गया। अब इसको ढीला करना है तो इस तरह से खींच दीजिए, तो ये ढीला हो गया बिल्कुल। तो इसी तरह से आप भी सिक्योर कर सकते हैं इसको और देखने में भी ये अच्छा लगता है, खराब नहीं लगेगा। तो है ना ये गजब का जुगाड़। मान लीजिए बारिश का मौसम है और बारिश के मौसम में कपड़े सुखाना सबसे कठिन काम होता है, कपड़े सूखता नहीं है तो और कम जगह है आपके बालकनी में, तो कैसे कपड़े सुखाएँगे? ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े हैं और कम जगह है तो कैसे सुखाएँगे? उसके लिए मैं एक तरीका बताती हूँ जिससे बहुत आसानी से आप बहुत सारे कपड़े को थोड़े से जगह में भी एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए आपने जितने भी कपड़े धुले हैं उसको अच्छे से पानी को निचोड़ लीजिए, उसके बाद हैंगर में इस तरह से लगा लीजिए। देखिए मैं अपने रूम में करके दिखा रही हूँ क्योंकि हमारे घर पे बालकनी नहीं है, बालकनी नहीं है तो इस वजह से मैं अपने रूम में करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से आपके बालकनी में कोई भी रस्सी होगा उसमें एक हैंगर को टांग दीजिएगा इस तरह से, और टांगने के बाद जो भी आपने हैंगर में कपड़े लगाए हैं ना, सूखे हुए गीले हुए कपड़े, उसको इस तरह से लगा देंगे उसमें और दूसरे कपड़े को इस साइड से लगाएँगे ताकि ये बीच में बैलेंस बना रहे। वैसे ही और भी कपड़े इसमें लगाते जाएँगे। देखिए पहले लगा दिया हमने सारे, अब इसको एडजस्ट कर देंगे ताकि ये सही से हो जाए। देखिए इस तरह से लगा देंगे तो एक हैंगर में ही पाँच से छः कपड़े अच्छे से सूख जाएँगे, कम जगह लगेंगे। तो है ना ये गजब का टिप्स। देखिए हमारा आखिरी टिप्स इस तरह के शू रैक को लेके है। शू रैक में हम लोग जूते चप्पल सब रखते हैं, तो होता ही है कि जैसे हमने इसमें चप्पल रखा है अपना, तो इसमें जो गैपिंग बचा है ना, स्पेस बचा है, इसको हम लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं। इस्तेमाल भी करते हैं, जैसे इसमें दूसरा जूता रख दिए इसमें, तो दूसरे जूते का जो ये गंदगी है ना वो इस नीचे वाले चप्पल में आ जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे ना, सबसे पहले उसको इसका स्पेस भी मैनेज हो जाए और इसमें गंदगी भी ना लगे, तो इस तरह के जो गत्ते वाले बॉक्स आते हैं कपड़े के साथ या फिर जूते चप्पल के साथ भी जो आते हैं, तो कपड़े के साथ तो ये हम दोनों यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जूते चप्पल के साथ जो आते हैं वो सिर्फ ऊपर वाला यूज़ करेंगे। तो उसको क्या करेंगे, इस तरह से यहाँ पे रख देंगे और रखने के बाद इसको इसमें जूते इस तरह से रख देंगे, तो आपका जूता जो भी गंदा है इस पे रहेगा, गंदगी भी नहीं लगेगा आपके नीचे वाले जूते में और स्पेस भी मैनेज हो जाएगा। इसी तरह से हम यहाँ भी रख देते हैं और इस पे ये जूता मैंने रख दिया, तो ये भी ढक गया अच्छे से, गंदा भी नहीं होगा, जूता भी एडजस्ट हो गया, तो स्पेस भी मैनेज हो गया। तो इसी तरह से हम नीचे भी करते हैं, यहाँ पे ये चप्पल रख देते हैं, देखिए और ये डब्बा है तो हम लोग इससे भी इसको कवर कर देते हैं और यहाँ भी रख देते हैं। तो इसी तरह से आप अपने शू रेक को ज़्यादा स्पेस दे सकते हैं, ज़्यादा शूज़ रख सकते हैं और गंदगी भी नहीं आएगी दूसरे शूज़ का, दूसरे में एक दूसरे से नहीं वो होगा, गंदगी नहीं होगा। तो है ना ये गजब का टिप्स। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि इन सारे टिप्स में से आपको कौन से टिप्स अच्छे लगे। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।